हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Amandeep Tiwari और इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या drop लेना चाहिए या फिर एक मिस्टेक है ये। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें तो अभी तक आपने अपने neet के पेपर को आंसर की से मिला लिया होगा और अगर आपने अपना मार्क्स मिला लिया है तो आपको खुद पता है इस चीज़ का आंसर कि आपको drop लेना है कि नहीं लेना है। आपको अगर डॉक्टर बनना है तो आपको तो drop लेना ही पड़ेगा। और अगर आपका ऐसा कोई सपना नहीं है, आपका जस्ट है कि घर वालों ने मुझे भेजा है पढ़ने, या फिर आप किसी को देख कर यहाँ आए हैं कि वो कर रहा है तो मुझे भी करना है, तो फिर ये एक आपके लिए गलत डिसीजन होगा। क्योंकि जब तक आपके अंदर से ये आवाज़ नहीं आएगी कि मुझे डॉक्टर बनना है या फिर आपका अपना इंटरेस्ट नहीं होगा, तब तक आपसे आगे भी नहीं हो पाएगा। आप फिर आगे जाएंगे और अपने टाइम को वेस्ट करेंगे झूठ मूठ का, तो ये एक आपके लिए गलत डिसीजन होगा। तो अगर आप drop लेते हैं तो आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए खुद से कि आपने लास्ट ईयर क्या गलतियां की, ताकि वो गलतियां आप दोबारा ना दोहराएं और फिर से उसी सिचुएशन पे आके ना खड़े हो जाएं। तो फिर आ जाती है बात प्रॉब्लम्स की। तो प्रॉब्लम्स तो हर किसी को है, मगर सबसे पहली प्रॉब्लम ये है कि पेरेंट्स नहीं मानेंगे। तो पेरेंट्स को कन्विंस करना ये आपका काम है। आप उनको समझाएं कि हमसे ये गलतियां हुई थी इस साल, जो कि हम दोबारा नहीं दोहराएंगे। उनके साथ सारी बातें खोल के रखें, ट्रांसपेरेंट हो जाएं उनके साथ और उनको विश्वास दिलाएं कि मैं इस साल कर लूँगा। आप अगर उनको समझाएंगे खुद से तो वो आपकी बात समझेंगे, किसी और के समझाने से कुछ नहीं होता है। और पेरेंट्स तो हमेशा भला ही चाहते हैं अपने बच्चों का, इसलिए अगर आप उनको समझाएंगे, हो सकता है वो एक दिन नहीं माने, दो दिन नहीं माने, तीन दिन नहीं माने, मगर चौथे दिन वो ज़रूर मान जाएंगे। तो आप कोशिश करें, पेरेंट्स पक्का मान जाएंगे और पेरेंट्स कभी भी पढ़ाई के लिए मना नहीं करते हैं। अब बात आती है कि कुछ लोग बोलते हैं कि सर फाइनेंशियली प्रॉब्लम है घर में, मगर देखिए आज के टाइम में सबसे ज़्यादा अगर कुछ फ्री है या है सस्ता है तो वो स्टडी है। आप चाहें तो अपनी पूरी प्रिपरेशन यूट्यूब से कर सकते हैं, या फिर लोग तो टेलीग्राम से भी वीडियो डाउनलोड करके अच्छे अच्छे टीचर की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो ये भी बहुत बड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर मेहनत करना चाहें, अगर आप अपने सिलेक्शन के लिए डेस्परेट हैं, तो मटेरियल आपको मिल ही जाएगा कहीं ना कहीं से, वीडियोस आपको मिल जाएगी। तो ये भी आपका सेकेंड प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और आगे बात करें कि कोई क्या कहेगा, तो ये तो दिमाग से निकाल ही दो, क्योंकि यार सिलेक्शन तुम्हारा होना है, मेहनत तुम करोगे, कल को सेलेक्ट हो जाओगे तुम तो खुशी तुम्हें होगी, तो दूसरे की बातों सुन के क्यों तुम्हें प्रॉब्लम लेना या फिर टेंशन में रहो कि लोग क्या सोचेंगे। लोग तो सोचते ही रहते हैं, लोगों का काम ही है सोचना। तो ये बातें अपने मन से निकाल ही दो तो बहुत अच्छा है। वैसे आपने एक लाइन तो सुनी ही होगी कि focus on your dream instead of peoples. तो इस चीज़ को ध्यान रखते हुए आप अपनी मेहनत अभी से शुरू करें और एक विश्वास के साथ आगे बढ़ें। और एक बार इस तरीके से मेहनत करो कि तुम सोचना खुद कि क्या अगर तुम अभी मेहनत नहीं करते हो तो तुम लाइफ टाइम ये रिग्रेट ले पाओगे कि काश मैंने अच्छी तरह पढ़ लिया होता। तो इसलिए अगर आप drop ले रहे हैं या फिर छोड़ने की सोच रहे हैं तो आप अपने अंदर ये सोचिए कि क्या मैं कल को किसी डॉक्टर को देखूंगा तो मेरे अंदर अच्छा फील होगा मुझे या फिर मुझे बुरा लगेगा। तो इसलिए आप मेहनत करें। और drop लेने से पहले ये सोच लो कि लास्ट ईयर मैंने क्या गलतियां की थी, क्या मैं उनको फिर दोहराऊंगा, मैं उससे पीछे नहीं रह पाऊंगा। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप वो गलतियां फिर से दोहराएंगे तो फिर आपका वेस्ट ऑफ टाइम है और वेस्ट ऑफ मनी है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखें कि मैं फिर से वो गलतियां नहीं दोहराऊंगा, वरना फिर आपका ये साल वेस्ट हो जाएगा। और एक बात कि मैं कुछ लोगों को सुनता हूँ कि क्या मैं पार्शियल drop ले लूँ और साथ में प्रिपेयर करते रहूँगा। तो मेरा जहाँ तक मानना है कि अगर आपका ड्रीम है डॉक्टर बनना तो आपको पार्शियल drop नहीं लेना चाहिए। मतलब कि आपको कोई अदर कोर्स चूज नहीं करना चाहिए, आपको इसी की तैयारी करना चाहिए। क्योंकि दूसरा कोर्स चूज करने पे होता क्या है कि आप उसके तरफ ध्यान लेने लगते हैं और कभी ऐसा वक्त आता है जब आप काफ़ी थके हुए होते हैं तो आपको मोटिवेशन नहीं आ पाता है अंदर से। आप सोचते हैं कि आ, कोई बात नहीं, अगर नहीं भी हुआ तो मेरे पास ये तो एक ऑप्शन है ही। तो ऐसा ना करें। अगर आपका सपना है कि मुझे डॉक्टर ही बनना है तो आपको कोई कोर्स चूज नहीं करना चाहिए और आपको अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान देना चाहिए। और drop लेना कोई क्राइम नहीं है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ कि एक सर हैं अभिनव डिंगरा सर, जिन्होंने 2009 में AIPMT का पेपर दिया था और उनकी ऑल इंडिया रैंक 5 आई थी और उस टाइम पे एम्स का भी पेपर होता था तो उनका एम्स में अच्छा रैंक नहीं आया, तो जिसके कारण उनको एम्स दिल्ली नहीं मिल पाया। तो उन्होंने इतना रैंक आने के बावजूद भी, उस टाइम पे मौलाना आज़ाद बेस्ट कॉलेज था तो उनको मिल रहा था, तो उनको इतना नंबर या फिर रैंक आने के बावजूद भी उन्होंने उस ईयर drop किया और एक साल और प्रिपेयर किया और फाइनली एम्स में ऑल इंडिया रैंक फर्स्ट लाए और सबसे ज़्यादा परसेंटेज लाने का रिकॉर्ड उन्हें उन्हीं का है अभी तक एम्स के पेपर में। तो आप लोगों की ना सोचें, किसी की ना सोचें और खुद की तैयारी करें बिना कुछ सोचे समझे और डॉक्टर बने। बाकी आपको कोई प्रॉब्लम आगे चल के फ्यूचर में होगी तो मैं हूँ हूँ ही आपके साथ, तो उसके लिए सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। और मैं आगे बहुत सारी neet से रिलेटेड स्ट्रैटेजीज़, मेडिकल कॉलेज से रिलेटेड, टाइम टेबल से रिलेटेड, हर कुछ से रिलेटेड neet के वीडियोस लाता रहूँगा। तो उसके लिए आप टेंशन ना करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करें अगर आपको लगता है कि ये बात किसी और को भी जाननी चाहिए।